Chopra education YouTube channel पर मैं Harsahay Chopra आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। तेरह सितंबर को neet exam के दिन क्या-क्या डॉक्यूमेंट्स लेकर जाना है और क्या नहीं लेकर जाना है, क्या हमें पेन और पोस्ट कार्ड साइज का फोटोग्राफ भी लेकर जाना है या नहीं, admit card colour print होगा या फिर ब्लैक एंड व्हाइट, इन सब पर हम इस वीडियो में बात करेंगे। आपके सारे क्वेश्चंस का मैं इसमें जवाब देने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट रहने वाला है, इसलिए वीडियो को लाइक व शेयर करना है। इसके अलावा आपने चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन भी प्रेस करना है। तो सबसे पहले आपको एनटीए नीट की वेबसाइट से admit Card डाउनलोड करना है। ये admit Card चार पेज में है। इसको आप पीडीएफ फॉर्मेट में भी डाउनलोड करके सेव कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट प्रिंट भी ले सकते हैं। फर्स्ट पेज पर स्टूडेंट की डिटेल होगी और इस पे डिक्लेरेशन फॉर्म दिया गया है। बाकी तीनों पेजों पर एडवाइजरी और इसमें इंस्ट्रक्शंस दिए गए हैं। ये एडवाइजरी का मैं सेपरेट वीडियो बना चुका हूं जिसमें मैंने सिंपल लैंग्वेज में सब कुछ एक्सप्लेन कर दिया है। आप चैनल सर्च करके देख सकते हैं। वीडियो का लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूंगा। इसमें आपको एग्जाम के लिए फर्स्ट पेज की ही आवश्यकता है। इसको आप कलर या फिर ब्लैक एंड व्हाइट किसी भी में भी प्रिंट ले सकते हैं, दोनों ही मान्य हैं, लेकिन आप इसको ए फोर साइज के पेपर पर प्रिंट ले लें। पेज के ऊपर कैंडिडेट की डिटेल और नीचे डिक्लेरेशन फॉर्म दिया गया है। इसके नीचे आपको पासपोर्ट साइज की फोटोग्राफ पेस्ट करनी है। आपको आपका जो लेफ्ट थंब है वो इम्प्रेस करना है। इसके बाद में पेरेंट के सिग्नेचर करवाने हैं। इसके बाद ये काम घर पर ही कर लें और जो आपके सिग्नेचर होंगे इस admit Card पर वो एग्जाम हॉल में एग्जामिनर के सामने होंगे। तो एग्जाम के दिन आपको admit Card का यही फर्स्ट पेज लेकर जाना है। बाकी इंस्ट्रक्शंस और एडवाइजरी पेज का प्रिंट ले जाने की आवश्यकता नहीं है। इसके बाद आपको अपने एक ट्रांसपेरेंट बोतल लेकर जानी है। अगर आप नहीं ले जाना चाहते हैं तो कोई बात नहीं है, अगर ले जाना चाहते हैं तो ये आपके लिए अलाउ है। एक फोटो जो आपने admit Card पर पेस्ट की है, इसके अलावा आपने एक फोटो और साथ में लेकर जानी है जो आपको वहां पर अटेंडेंस सीट पर लगानी है। ध्यान रहे कि ये फोटो वही हो जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय अपलोड की हो। आपको ये पासपोर्ट साइज की छोटी फोटो ही लेके जानी है, बड़ी पोस्ट कार्ड साइज की फोटोग्राफ लेकर जाने की जरूरत नहीं है। इसके बाद में आपको एक पर्सनल हैंड सैनिटाइजर की छोटी बोतल जो 50 एम एल की है वो लेकर जानी है। मास्क और हैंड ग्लोव्स पहनकर जाना है। इसके अलावा जो विकलांग कैंडिडेट हैं वो पीडब्ल्यूडी यानी विकलांग सर्टिफिकेट लेकर जाएंगे और जिन कैंडिडेट ने जिन विकलांग कैंडिडेट ने स्क्राइब अवेल किया है वो एक अंडरटेकिंग लेके जाएंगे।
इसका आईडी प्रूफ दोनों का, स्क्राइब का और कैंडिडेट का दोनों का ही होगा। एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ लेकर जाना है जो गवर्नमेंट द्वारा इश्यू हो। उसमें से आप PAN card, driving licence, voter ID, twelfth का admit card, passport, Aadhaar card, e Aadhaar, ration card, Aadhaar enrolment जिसमें फोटो हो, इनमें से कोई एक ले जा सकते हैं। ये जरूरी नहीं है कि ये आईडी प्रूफ जो आपने एप्लीकेशन फॉर्म फिल करते समय दिया था वही लेकर जाना है। जो मैंने ये आईडी प्रूफ बताए हैं इनमें आप कोई भी आईडी प्रूफ लेके जा सकते हैं, लेकिन ये आईडी प्रूफ ओरिजिनल होना चाहिए, उस पर फोटो होनी चाहिए, फोटोकॉपी नहीं चलेगी। मोबाइल में स्कैन किए हुए आईडी प्रूफ भी मान्य नहीं होंगे। लास्ट में सारांश यही निकलता है कि आपको आ, फोटोग्राफ लगा हुआ admit Card लेकर जाना है, एक फोटो लेकर जानी है, वाटर बॉटल, सैनिटाइजर, मास्क और ग्लोव्स लेकर जाने हैं। इसके साथ ही आपको एक ओरिजिनल आईडी प्रूफ भी लेकर जाना है। अभी हम बात करेंगे कौन-कौन से आइटम लेकर जाना नहीं है आपको। तो पेन आपको लेकर जाने की आवश्यकता नहीं है, एग्जाम हॉल में आपको पेन इश्यू होगा। इसके अलावा जो इलेक्ट्रॉनिक डिवाइस हैं जैसे घड़ी हो गया, मोबाइल फोन हो गया और अन्य प्रतिबंधित आइटम जो इंफॉर्मेशन ब्रोचर में दे रखे हैं एनटीए ने, वो नहीं लेकर जाना है। आपको सिर्फ admit Card, एक पासपोर्ट साइज की छोटी photo, water bottle, sanitiser, mask और ग्लोव्स, ओरिजिनल फोटो आईडी ही लेकर जानी है। इसके अलावा कुछ भी नहीं लेकर जाना है। तो दोस्तों ये जानकारी थी कि आपको एग्जाम हॉल में क्या ले जाना है, क्या नहीं ले जाना है। आप हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकॉन प्रेस करें, वीडियो को लाइक व ज्यादा से ज्यादा शेयर करें। मिलते हैं नई जानकारी के साथ नए वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद।